अजय शित्य तरा हम बात कर रहे हैं अलग अलग ग्रहों के लगन कुंडली के अलग अलग भाओं में होने पर जब उन ग्रहों की महादशा चलती है तो वो अपने कैसे फल देते हैं इस बारे में इस सीरीज में हम चर्चा कर रहे हैं ब्रहस्पति देव के बारे में पहले नमबर से लेकर के पारवे नमबर तक पहले भाओ से लेकर के पारवे भाओ तक अपने कैसे फल देंगे इस बारे में आज क्या ये वीडियो है नवम इस्थान को लेकर के गुरुदी ब्रश्पति ये लगने कुडली के नवम इस्थान पर होंगे तो अपने कैसे फल देंगे इस विशे को लेकर के आज का ये वीडियो है सबसे पहले ति आपको एक बात ये समझाता हूँ कि नवम इस्थान होता क्या है तो लगने कॉडली का है नवम इस्थान जो होता है वो हम कहते है भाग्ये का इस्थान भाग्य का इस्थान डेस्टिनी लख का इस्थान हम कहते हैं जो है best of luck ऐसे क्यों कहते हैं क्योंकि हमें पता होता है हमें यह बाद पता होती है कि लख बहुत मैटर करता है आप मेहनत कर लीजिए और उसी से सब कुछ हो जाएगा ऐसा नहीं होता है आपका भाग्य बहुत ज्यादा डिपेंड करता है और उसी भाग्य का भाव होता है लेकिन साथ ही साथ नवे इस्थान को नवे भाव को हम अध्यात्म का भाव भी कहते हैं अध्यात्म धर्म नवे भाव को हम पिता का भाव भी कहते हैं तो बहुत ज़ादा महरपुरा पीता का इस्थान कौन ले सकता है भागे भागे की जगह कौन ले सकता है अध्यात्म जो की परमसत्य है उसकी जगह कौन ले सकता है यहां पर जो भी बाते कर रहे हैं आपके पास पैसा इतना रहेगा इतना रहेगा वगरा वगरा लेकिन सही रास्ते पर चलना पड़ेगा आपको इस मंजिल तक पहुंचना है तो मंजिल कहा है उसका रास्ता सही होना चाहिए ना तो भाष्पत्वथ देव को हुदेव अध्यात्मिक्ता के मालिक है गुर्देव हैं ग्यान के मालिक है, नौलेज के मालिक है, परोकार के मालिक है और वो अपने ही कारग भाव में है, मतलब देखिए ना, खुद ही धर्म है, ग्रस्पति देव खुद धर्म है, खुद ग्यान है, खुद परोकार है और सबसे शुद्ध तो वह अपने ही कारक भाव में आकर के बढ़ेगा आप यह समझेए यह अध्यात्मिक्ता का भाव और यह गुरुदेव भी अध्यात्मिक्ता को ही रिप्रसन करते हैं तो वाजीवर क्या बात है लेकिन इतना ही नहीं है इतना ही नहीं है और भी बहुत सारी चीज़ है जैसे जैसे कि भाई ब्रहस्पति देव यहां पर बैठे है अकेले ब्रहस्पति देव बैठे हैं तो कोई नंबर नहीं होगा क्या उनके साथ तो एक नंबर से लेकर के 12 नंबर तक कोई तो नंबर हो सक तो हम ऐसे समझेंगे कि ब्रहस्पति देव लगने कुडली के नवंभाव में 9th house में अलग-अलग numbers के साथ या अलग-अलग लगने की कुडली में ब्रहस्पति देव 9th house में होंगे तो अपनी महादशा में वो कैसे फल देंगे इस बारे में एक और बात समझें कि ब्रहस्पति देव की तीन द्रश्टियां होती है पाचवी, साथवी और नवी मतलब वो जहां बैचे उहां के तो फल देंगे बिलकुल देंगे लेकिन उसके अलावा पाचवे, साथवे नवे भाव के भी फल देंगे तो क्या होता है यहां से पाचव अनलावा पड़ा संधान का ऊहता है बुधी से प्रैमरी अचोटेशन का बहुता है और खासतोर पर uncertain gain, अचानक से लाब होता है नचानक से लाब होता है, कई लोग बोलते हैं लोट्रेश कोई जाएगी क्या, आसके कुछ तो प्रतिष्था का लाब भी हो सकता है या फिर धन का पैसो का लाब है, अचानक से उसका रहा है, अगर आप यह समझ गए अब आप शुरुबात करते हैं यह समझने की कि अलग अलग numbers के साथ क्या फ़ल देंगे तो पहले बात करेंगे एक number के साथ एक number यहां लिखा रहेगा तो बारहम यहां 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 एक बारहम ग्यारहम दस नौ आट साथ छे पाच अब मैं उल्टा क्यों गया हूँ इस नौबर कहा है यह जानकरी होना जरूरी है और यहां पर कौन सा नंबर है यह जानकरी होना जरूरी है बाकि उसके लागव कोई numbers के जानकरी नहीं भी हो तो चलेगा 12 नंबर की जानकरी क्यों जरूरी है क्योंकि यह मीन राशी है गुर्देव की राशी है तो जहां यह राशी है उसके मालिक गुर्देव हो जाएंगे तो आटमी भाव के मालिक अभी गुर्देव बने हुए है 9 नंबर धरूराशी है यह भी गुर्देव की राशी है यह किस भाव के मालिक है उस भाव के स्वामी गुर्देव हो जाएंगे तो अब्विसकि हमें 9 नंबर धरूराशी कहा है यह भी पता होना जरूरी है और लगना कौन सा है तो यह भी पता होना बहुत जरूरी है उसक कियेये ब्रश्वति माहराज देखो एक नियम होता है फावत भावं नियम होता है उस पाश्क lange пом плох का सिवामी पाचम हो चुछ करेंआ किमी नमबब लिखाओ नाखेना कुंदली के BMW आ fak स्वामी है कुद से पाच सिब आप पर बैठ जायी मतलतство फेत दो ती चार पाच्च इस तरह से कहा जाता है कि इंसान अपने बुद्धी से अपने भागय का निर्मान करेगा मतलब यह है कि यह जो है बुद्धी का भाव है बुद्धी के भाव का मालिक यदि भागय भाव में बैठा है तो अपने बुद्धी से अपने भागय का निर्मान व्यक्ति कर लेता है यदि गुरू की मादशा चल रही होती है तो और क्या चाहिए अज तुमें इश्का धिया पर दोश नहीं लगेगा क्योंकि अतियोकार ग्रह गुरु महराज बन करके बैठे हैं ठीक है तो आप यह कह सकते हैं कि से लगनी कुर्णी में गुरु नवम इस्थान में बहुत अच्छे फ़र देंगे ठीक है चलिए तो यह एक नमबर के साथ बात की अब एक के बाद मैं बात करते हैं दो नमबर दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौग दस ग्यारा बार इसको क्यों छोड़ेंगे तो अब क्या हुआ अब कैसे फ़ल देंगे ब्रस्वति महराज तो देखिए कन्या लगनी कुल्डी है और कन्या लगनी कुल्डी में गुरु जो है वह भाग के स्थान पर आकर के बैच और अपने खराब फ़ल देते हैं ऐसा कहा जाता है लेकिन ऐसा नहीं है मैंने बाधकेश और केंदरदिपती दोश की थियोरी को बिल्कुल नका रहा है मैंने बताया कि ऐसा कुछ होता नहीं और यहां पर गुरु महराज जो है वह अपने अच्छे फल देंगे लेकिन एक पाल जरूर समझने की है कि गुरु कौन से चतुर दभाव के स्वामी है और सप्तम भाव के स्वामी चतुर दभाव मतला माता का भाव भी होता है का आपके नैटिव लेंड मतला आपका जो आप जहां रहते हैं यह आपका जहां जन्म हुआ है वहां का भाव भी यह होता है और साथ ही साथ ये पहत्रक संपत्ती का भाव भी होता है और ये पती-पत्नी का भाव है पती-पत्नी के भाव के साथ साथ ये बिजनस पार्टनर का भाव भी है और डेली वजिस आप ऐसे जो कारे करते हैं जिनसे आपको कुछ पैसा नहीं मिलता जिनकी लिए आप जाने नह जाता होगे हम क्या करते हैं तो किती पार्टी करतवी करती हैं लेकिन उन वह से क्या करता हैं यह यह पोजेंगैं करती हैं तो जिस इसके लिए आप जाने नहीं जाते लेकिन आप रेगूलर्ली वह काम करते हैं उस भाव को भी इससे देखा जाता हैं लगने पुर लेके सब्टम भाव से तो अभी क्या है न कि सब्टम भाव का मालिक भाग के भाव में जाकर के पैड़ गया तो यहां पर क्या होगा कि विवाह के पश्याद इंसान के भाग्य में बहुत जादा व्रद्धी होने वाली है और विवाह के पश्याद भाग्य में व्रद्धी होगी तो नहीं संदेह सारी जो कोई कुछ चल रहा होगा कुछ भी प्रॉब्लम चल रही होगी कुण्ड़ी में और सब चीक हो जाएगी कुण्ड़ी मिलान करके शादी करना पड़ेगा मेरी इस बात कर जरूर ध्यान रिखेगा और विभा के पेशान भाग्य दे होगा जो है बहुत अच्छा बढ़ता है अध्यात्मिक इंसान होता है अपनी बुद्धी से अपने भागे का निर्मान कर लेने मदा वेक्ती होता है पढ़ा ही लिखेगे दरश्की कौन से भी यह से बहुत अच्छी है दो नमबर के साथ दो के बाद में अब क्या होगा ओब्विसली तीन नमबर तीन चाल पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारह बारा अब क्या होगा तुला लगन की कुल्ली बन गी तुला लगन की कुल्ली में गुरू महाराज वैसे तो भागे इस्था अंदर बैठे हैं तो ऐसा वेक्ति अध्यात्मिक तो होगा अच्छा इंसान भी होगा मेहनत जादा करने वाला भी होगा बुद्दिमान भी होगा ज्यानी भी होगा लेकिन प्रॉब्लम यह हो गई कि छटवे भाव के स्वामी भाग के भाव पर बैठे हैं तो गुरू की मादशा में रोग ह होगे खास उपर मोटापा ऐपर डियाबिटीज जैसी समस्थ्या निल्मित हो सकती है थायरेट जिसे समस्थ्या निल्मित हो सकती है भाग दौर का मानिव भाग बाद बैठा है गुरू की मादशा पर भाव जादा करने पड़ेगे उसके पदले उतने फल नहीं मिल पाएं पड़ा लिखाएंगे भी मन उतना न लगे ऐसे स्थित्या भी बनेगी तो अच्छी बात नहीं हो तीन नमबर के साथ तीन के बाद चार नमबर चार पांट छे साथ आठ नो दवस ग्यारा बारा अभी क्या होगा देखें बहुत खुब्सुरत बहुत खुब्सुरत मतलब मैं कहुंगा कि यदी ऐसे गुरू की मादशा चल पड़ी तो गोल्डन पीरेड आ जाएगा ऐसे इंसान का golden period आ जाएगा क्यों ऐसे क्यों कहा रहा हूं है विर्शिक लगने की कुल्ली है और पंचम भाव के स्वामी गुरू खुद अपने भाव से पंचम में बैठे हैं उच्छ राशी के बारा नमबर पाच्वे भाव में पाच्वे भाव का स्वामी अपने से पाच वह होता नहीं पाच वड्धी भाव में बहुता यह वाण है लेकिन यह लॉचिक को होता नहीं है पाचवे का Swamhe 5 हमैं मैंली लॉचिक इस प्रकार से हो सकते हैं लिकिन दूसरे का आर्ण अश्मीर को सकते हैं लेकिन एक निकलती हो निकल दीजए हो तो आ से व्येट्थी क इंसान नॉर्मली भी गुरु की द्रश्चा चले न चले अपने बुद्धिस अपने भागे के निर्मान कर लेता हैं लेकिंग यदि गुरु की माद अचा चली तो पढ़ाई लिखाई के द्रश्ची कौन से बहुत उच्च लेवल का होगा उच्च की सिक्षाई हासिल करने क बहुत उच्च की करेगा बहुत अच्छी महानद करें अच्छी का मतलब यह कि फिजूल बहुत सारे लोक फिजूल में दी लगे रहते तो ऐसा नहीं लगाया उसका फल की उसे मिरेगा और सही दिशार रही एसान्सान के पास भाग में बहुत ज़्यादा शार्प होगा उ वेबसाइट प्रोफिशन या पाई वारी दर्ष्टी कोंट से गोल्डन प्रियड होने वादा है चाहराशी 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 के गुरू हो जाते हैं कि है ना कि है चाहर नमबर के बाद में बात करेंगे पांच नमबर की आच छे साथ आच नौब ड़स ज्यारे बारा है कि बस कट सब्सक्राइब तो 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 अजिए नमबर लगन पर लिखा हुआ यह प्रेर माली कुरू हो गये कुछाए गुरू अपने अपने ही माली सब्सक्राइब के स्वामी भाग्य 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 में होगा लगने भाव के स्वामी खुद उठ करके भाग्य में चले गए हैं भाग्य बहुत मजबूत होगा अध्यात्मीक इंसान होगा उसे इज़त मिलेगी प्रतिष्टा मिलेगी महनत ज्यादा करेगा लेकिन सफल बनेगा पराक्रमी होगा बहुत दर्श्टी कोंट से बहुत ज्यादा अशार्प होगा ज्यानी होगा तो गुरू की महादशान बहुत अच्छे डिजल्स जो है वो चैनल शेज शार्थ आच नौँ दस ग्यार अब क्या हुआ है तो इस्तिया थोड़ी सी प्रिगड़ गई कैसे प्रिगड़ी मकर लगन की कुंड़ी है और मकर लगन की कुंड़ी के जो मालिक है वो शरी होते हैं और शरी ने गुरुदेव को बार्वा इस्थान दिया नौबर बार्वी इस्थान पर गजा है और गुरुदेव को कौन सा इस्थान दिया तिसरा इस्थान दिया दोनों ही भाव मारग भाव काने जाते हैं तो मारग भाव के स्वामी गुरु की दशा चल रही है खराब रहेगी एक विश्य में तोबह सा अच्छा हो सकता है जै एक बात हो सकती है अधर्वाइस तो अच्छी स्थिति नहीं है खर्चा कर्जा हो अध्यात्मिक होगा इंसान अच्छी इंसानियत रखेगा लेकि महनत बहुत जाधा करने पड़ेगा पड़ा ही मन न लगे ऐसी स्थित्या निर्मितों की सफलता जल्दी नहीं मिलेंगे सफल अच्छा के बाद में साथ नुबर साथ आठ नौग दस ग्यार है बार है अब क्या होगा तो देखे यहां पर ब्रस्पति महाराज जो है तुरा राशी में गुरु महाराज तुरा राशी में बैचे हुए है और कुम्भ लगने की कुंड़ी जो है वो बन के सामने आए कुम्भ लगने वैसे तो शनी महाराज का ही लगन लेकिन शनी महाराज ने गुरुदियों को दूसरा को बोलते हैं औलाव का इस्थान जो कभी कभी आपसे मिलते हैं उनका भाव भी होता है और चोटी मुटी पिमारियों का भाव भी होता है और दुसरा भाओ धन का भाओ में परिवार परिवार का में, ऊसका भाओ भी है वानी का भाओ भी है। कोई भी प्रोफेशनल हो सकता है जो सलहा देता है वो डॉक्टर हो सकता है वो वकील हो सकता है वो सेय हो सकता है वो टेक्स एडवाइजर या फाइनेशन एडवाइजर हो सकता है वो आस्ट लॉजर हो सकता है वो मार्केटिंग में हो सकता है सेल्स मार्केटिंग के लिए विजिट करता है जो आप बोल करगे किसी हो कण्विंस कर रहे हूँ या बता रहे हो सिखा रहे हो समझा रहे हूँ तो ये सिखाना पढ़ाना समझाना बताना ज्यान देना सला देना इस प्रकार के स्थिफियां जो है लेगें प्रॉब्लम यह आज दी कि इस कुंड़ी में कोई योगका रख नहीं है गुरू इस कुंड़ी के मा रख भी नहीं योगका रख भी नहीं है सम है तो कुछ अच्छा ही होती ही तो बुराई ही तो होगी फिर तो क्या बुराई होगी बेमारी health issues लगे रहेंगे शत्रू बनते रहेंगे emotional विक्ति जादा होगा चिंता तनाव जादा करेगा कई बार depression के स्तिती भी देखी गई है ठीक है साथ नंबर के साथ किस अड़ में याठ नमबर आँज नो दस जाब अंब क्या हबहा कि में वर्राशिं मीं लगनरी खुद लगर गुरु खुद लगनेश गुरु भांगिस्थान पर रिश्य तो लगनेश का भाद के स्थांतर मित्र राशी में आना क्या ही कहूं फिर इसके लिए बहुत शांदार बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाला है चाहे आप भागदौर महनत की बात करें महनत से बिलकुल लाब मिलेगा भागदौर जिस चीज़ के लिए इस जिंदके में भ तो इस पॉइंट को इस पॉइंट तक आना है तो एक महनत यह होती है कि यह आ गया तो आने में महनत लगी लेकिन आ गया और एक महनत यह होती है आए दो नो लेकिन एक आराम से आ गया सिधा आ गया एक ने बहुत परिश्रम किया और फिर आए तो बात इसी है कि यहाँ पर जो भागदौर मैनत होगी वह सीधी होगी परिश्रम नहीं करना पड़ेगा ज्यादा परिश्रम नहीं करना पड़ेगा काम का परिश्रम करना और वो मिल जाएगा जिसके लिए वो मैनत या भागदर की जारी है बातिक द्रश्टिकॉन से इंसान बहुत ज़्यादा शार्फ होगा बहुत ज़्यादा उन्नती करने ला पढ़ा ही निखाएगे पीता का भाव इसे तो कहते हैं यहां पर तो कहीं और पहुचा देगा ईसा इनसान अपने पीता की बिजनस को हाथ में लेने के बाद में तो यह बहुत अच्छी बात आती है यह पीता जो चाहते हैं वो काम करें बेटा आप ये बनो बेटा आप ऐसा करो पिता की सलाह लेकर एक काम करें तो भी बहुत आगे पड़ता है इसा हिसा आख नमबर के साथ हो कि आख के बाद मैं नौ नमबर यह नौ नौ नमबर तो नौ 10-11-12 नौ नमबर तो ब्रस्माति देवगा खुद का नमबर होता है और भाग्येष मतलब नौ नमबर भाग्य भाव में है तो भाग्य भाव के मालिक ही खुद अपने भाग्य भाव में बैठे हो है बहुत शादर है द्वादसेश का दोश नहीं लगेगा यहां पर क्य बहुत जादा उमनती। इंसान को देखने को मिलेगी या फॉर्ण सेटल्मेंट गुर्ण की माधाश्या में बहुत इजीली हो जाएगा नौ नॉम्बर के साथ नौ के बाद में दस नॉमबर दस ग्यार हैं बाहर हैं एक दो नौ नो इस बाहुमें और व्रशव्ण लगन पर आ तो ग्रिशव लगन की कुण्ली बन गई और गुर्ण महाराज दस नंबर दस नंबर क्या होता हैまकर राशी मतलब अब पहली बात तो खुद गुरु नीच दूसरी बात अस्टम भाव के स्वानी जो है वो बैठे हो तब अतीम भाव के मालिक को अतीम आरग्रह का दर्जा प्रापता है एक बात ये भी हो सकती है कि अस्टम भाव का मालिक हो तो योग कारक हो जाता है आपको ये लाइन समझ में नहीं तो कोई बात नहीं ज़िए आपके दिमाग में एचीज घूम रही हो कि अस्टम भाव का मालिक हमेशा ही नेगेटिव होता है तो एक परिस्तिति में नेगेटि यहां पर जो हैं ना वीपृत वाज़ोंगे ना त्रीकोन का स्वामी है अब इतनी बात यदि आपको समझ में नहीं आए ना तो इतनी बात को छोड़ देना और यदि आपको इतनी बात अपने दिमाग में पहले से आई थी या शंका होई थी तो आपके शंका का समाधान भी ह इतनी लाइन को छोड़ दे जिनको शंका होई थी उनके शंका का मैंने समाधान कर दिया ज्यादा फस्तने का दिमाग में नहीं आए तो फस्तने का जुड़त नहीं होता है अति महारत ग्रवन जो है उसकी महादेशा चल रही है इसको बोलते है एक तो नीम का पेल कड़वा अपने आप में उसके उपर करेले की पेल लिप्टी हुई है और प्लस खड़ा तो यह स्थिति को निर्मान करेगा भाई उडशा लगनी कुल्डी है शुक्र महाराच कुल्डी है बहुत खराब दर्शा बहुत खराब जाने वाली हेल्थ के दृष्टिकों से बहुत खराब बिजनस से सब्वेक्टी करने सकता है नौकरी करेगा लेकिन उप्ति नहीं मिलेगी पारेवली मत्बद और कि मिठ हो सकते हैं चिंता तना वेंजाटी डिप्रेशन के स्थिति हो सकते हैं तो खराब है अच्छी लिए था सौरी अब ग्यारा नमर्य ग्यारा बारा एक दो त अब क्या होगा तो देखिए यहां पर गुर्देव अतियोगकार्ग्र नहीं है हलाकि कई लोग कहते हैं कि मितुल लगने कुल्डी में गुरू बादकेश होते हैं तो बादकेश भी नहीं है मारकेश भी नहीं है लेकिन अतियोगकार्ग भी नहीं है तो संब्द रहे हैं अब एक अच्छी बात पता है कि पत्नी या पती भाव का स्वामी भाग के भाव में बैठा है तो पत्नी या पती आने के बाद या शादी होने के बाद कुंडली मिलान करके शादी होने के बाद इंसान का भाग्योदर बहुत मजबूत होता है ये बात पक्की है लेकिन शाद सामान नौकरी चल्ता है वेबसाइचा द्रश्टिक्वा अच्छा आध्यात्मिक्ता के द्रश्टिकों बहुत बहुत अच्छा होता है गया नुबर के साथ कि忍मारी कजया बात कोरबस फाइनली बारा वारा वारा यारह दस मॉपक क्या होगा है लेकिन लेन खलाओ के मालिक वी पर आतियोगगृ तो अतियोगकारिक थनी के मालिक पूर लिए भी या golden period होने वाला है golden period होगा इंसान का golden period होगा किवल एक बात का ध्यान रिखेगा मोटापा जब घर में किसी को हैरीडिटी है तो बस इस चीज़ का ध्यान रखेज़ेगा अपना एक्सेस डाइट प्लान या डॉक्टर को समय समय पर दिखाना चेक अप कराना पस उस बात कर ध्यान रखेज़ेगा व्योंकि रोग भाव के स्वामी की दर्शावी चल रहे ही ना बस इस वीशे में अन्य था अन्य था या मने चर्चा की है एक नमबर से लेकरके बारा नमबर तक गुरोदेव नवहार में शर्ति की आप पत कैसे चटप naar वजी